आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं एडवोकेट Priyank Dhimole आज की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं सीपीसी order 7 rule 14 के बारे में, जो कि बात करता है कि वादी द्वारा Court में डॉक्यूमेंट कब और कैसे पेश किए जाते हैं और वे स्थितियां जब वादी का कोई डॉक्यूमेंट Court में एग्जिबिट अर्थात प्रदर्श ना हो पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आदेश 7 नियम 14 व्यवहार प्रक्रिया संहिता। उन दस्तावेजों की प्रस्तुति जिन पर वादी वाद लाता है या निर्भर करता है। पहला, जहां वादी किसी दस्तावेज के आधार पर वाद लाता है, मतलब कि ऐसा कोई डॉक्यूमेंट जैसे कि कोई रजिस्टर्ड विक्रय पत्र हो गया या कोई वसीयत हो गई, ऐसा कोई दस्तावेज है, उस दस्तावेज के आधार पर वादी Court में केस लाता है या अपने दावे के समर्थन में अपने कब्जे या शक्ति में की दस्तावेज पर निर्भर करता है, या ऐसा कोई डॉक्यूमेंट अर्थात दस्तावेज जो कि वादी के कब्जे में है या उसकी शक्ति में है और वादी को ऐसा लगता है कि ऐसा दस्तावेज उसके दावे का अर्थात वाद पत्र का समर्थन अर्थात फेवर करेगा, तो वहां पर वह वादी उन दस्तावेजों को एक सूची में प्रविष्ट करेगा और उसके द्वारा वाद पत्र उपस्थित किए जाने के समय वह उसे न्यायालय में पेश करेगा। मतलब वह डॉक्यूमेंट अर्थात दस्तावेज जिसके आधार पर वादी Court में केस करता है या ऐसा कोई दस्तावेज जो वादी को अपने दावे को सिद्ध करने में समर्थन करता है, वह उन दस्तावेजों को एक सूची में, सूची अर्थात एक लिस्ट होती है, जब भी आप Court में कोई केस लगाते हैं तो आप उस केस के साथ साथ क्या डॉक्यूमेंट पेश कर रहे हैं, तो उन डॉक्यूमेंट्स को आपको क्रम वाइज उस सूची में लिखना पड़ता है। इस सूची को कहा जाता है दस्तावेज सूची, कि आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट पेश कर रहे हैं अपने दावे के अर्थात वाद पत्र के साथ। ये रही वो सूची। मान लीजिए कोई रजिस्टर्ड विक्रय पत्र है तो आप उसको डाल देंगे, कोई खसरा किस्तबंदी है तो सेकंड नंबर पर उसको डाल देंगे। इस प्रकार सारे डॉक्यूमेंट्स को इस सूची में लिख दिया जाता है। तो ऐसी सूची को उसके अर्थात वादी के द्वारा वाद पत्र उपस्थित किए जाने के समय, अर्थात जब वो वाद पत्र दायर करेगा उसी समय वह उसे न्यायालय में पेश करेगा और पेश करने के साथ साथ अर्थात उसी समय दस्तावेज और उसकी प्रति को वाद पत्र के साथ फाइल किए जाने के लिए प्रदत्त करेगा। मतलब कि वाद पत्र के साथ साथ ही आपको क्या है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट उनको पेश करना है और उनकी एक फोटोकॉपी, हर डॉक्यूमेंट की एक फोटोकॉपी उसकी प्रति वाद पत्र के साथ फाइल किए जाने के लिए प्रदत्त करेगा। प्रदत्त करना अर्थात देना। तो वाद पत्र के साथ साथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिए जाएंगे और सभी डॉक्यूमेंट्स की एक फोटोकॉपी दी जाएगी। चलिए इसे इमेज के माध्यम से भी समझ लेते हैं। ये रहा वादी, ये वादी के अधिवक्ता। अब वादी ये वाद पत्र Court में पेश कर रहा है तो ये वाद पत्र वो किस आधार पर लेके आया है, कोई डॉक्यूमेंट है, जैसे ये रहा रजिस्टर्ड विक्रय पत्र, तो वाद पत्र के साथ साथ ये रजिस्टर्ड विक्रय पत्र भी उसे इसमें अटैच करना पड़ेगा। और ये रही सूची, इस सूची में उसको इसका जिक्र करना पड़ेगा इस डॉक्यूमेंट का कि मैं वाद पत्र के साथ साथ ये रजिस्टर्ड विक्रय पत्र पेश कर रहा हूं।
सूची में इसकी एंट्री हो जाएगी और इसकी एक फोटोकॉपी भी आपको देनी पड़ेगी। अब आप एक डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं या बहुत सारे डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं वो सब ओरिजिनल चाहिए, उन सभी को आप इस सूची में लिख देंगे और इसी के साथ साथ इन सभी डॉक्यूमेंट्स की एक फोटोकॉपी भी आप अटैच करके पूरा सेट बना के कोर्ट में पेश कर देंगे वाद पत्र के साथ। यही कह रहा है पहला पॉइंट। सेकंड, जहाँ ऐसी कोई दस्तावेज़ वादी के कब्जे या शक्ति में नहीं है, वहाँ वह जहाँ तक संभव हो सके यह कथन करेगा कि वह किसके कब्जे में या शक्ति में है। मतलब कि आप कोर्ट में वाद पत्र लेके आते हैं किसी डॉक्यूमेंट के आधार पर, जैसे फिर से रजिस्टर्ड विक्रय पत्र हो गया, अब वो रजिस्टर्ड विक्रय पत्र आपके पास है ही नहीं है, किसी सरकारी कार्यालय में है या कहीं जमा हो गया है या कहीं गुम गया है या फिर नष्ट हो चुका है, अस्तित्व में है ही नहीं, तो उसके बारे में आपको वाद पत्र में बताना पड़ेगा कि दस्तावेज़ मेरे कब्जे में या शक्ति में नहीं है, तो यह बात आपको बतानी पड़ेगी। कहाँ बतानी पड़ेगी? वाद पत्र में। अर्थात मान लीजिए रजिस्टर्ड विक्रय पत्र है, अब इसके आधार पर आपने कोर्ट में वाद पत्र लेके आए, अर्थात दावा लेके आए कि मैंने रजिस्टर्ड विक्रय पत्र के माध्यम से खरीदी थी ये ज़मीन या प्लॉट या मकान, लेकिन ये रजिस्टर्ड विक्रय पत्र जो है ये गुम गया है, मिल नहीं रहा है, या फिर आपने कहीं और सबमिट कर दिया है और वहाँ से आप उसको निकाल नहीं पा रहे हैं, या किसी दूसरे व्यक्ति के कब्जे में है और वो आपको दे नहीं रहा है, तो ये बात आपको वाद पत्र में लिखनी पड़ेगी। यदि आप ये बात नहीं बताते हैं कोर्ट को वाद पत्र में लिखकर, तो आगे चलकर केस में आपको समस्याएँ उत्पन्न होंगी। इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि क्या समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। तो ये रहा सेकंड पॉइंट कि यदि आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है ओरिजिनल तो आपको वाद पत्र में इसके बारे में बताना ही पड़ेगा। थर्ड, ऐसा दस्तावेज़ जिसे वादी द्वारा न्यायालय में तब प्रस्तुत किया जाना चाहिए जब वाद पत्र प्रस्तुत किया जाता है, या वाद पत्र में जोड़ी जाने वाली या उपबद्ध किए जाने वाली सूची में प्रविष्ट किया जाना है, किंतु तदनुसार प्रस्तुत या प्रविष्ट नहीं किया जाता, तो उसे न्यायालय की अनुमति के बिना वाद की सुनवाई के समय उसकी ओर से साक्ष्य में ग्रहण नहीं किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, इसी के आधार पर हम कोर्ट में आवेदन लगाते हैं। थर्ड पॉइंट सबसे मेन है और इंपॉर्टेंट है। खैर फोर्थ भी है, फ़र्स्ट और सेकंड तो कॉमन है बहुत ही, थर्ड और फोर्थ मेन रोल प्ले करते हैं। तो ऐसा दस्तावेज़ मतलब कि कोई डॉक्यूमेंट है और वादी को उसे तब प्रस्तुत करना था जब वह वाद पत्र प्रस्तुत कर रहा था। ऊपर हमने देखा फ़र्स्ट पॉइंट में कि जब वाद पत्र प्रस्तुत करेंगे तभी सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप कोर्ट में सूची के अनुसार पेश करेंगे। तो ऐसे दस्तावेज़ जो प्रस्तुत किए जाने थे वाद पत्र के साथ, वादी उन दस्तावेजों को जो वाद पत्र के साथ हम सूची देते हैं उसमें प्रविष्ट नहीं करता है कि वह दस्तावेज़ वाद पत्र के साथ पेश कर रहा है और उसने सूची में इस बारे में लिखा है दस्तावेज़ के बारे में, तो ऐसे दस्तावेज़ को वो प्रस्तुत नहीं करता है, पेश नहीं करता है कोर्ट में, तो उसे कोर्ट की अनुमति के बिना अर्थात न्यायालय की अनुमति के बिना वाद की सुनवाई के समय उसकी ओर से साक्ष्य में ग्रहण नहीं किया जाएगा। मतलब कि वाद पत्र के साथ आपने डॉक्यूमेंट पेश नहीं किया और वाद की सुनवाई होती है। वाद की सुनवाई से तात्पर्य है जब वादी की गवाही होती है। मुख्य परीक्षण और प्रतिपरीक्षण, एग्जामिनेशन इन चीफ और क्रॉस एग्जामिनेशन। तो ये गवाही तभी हो पाएगी जब वादी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आएगा गवाही के दिन, या पहले से वो डॉक्यूमेंट Court की फ़ाइल में हो तो ही Court उसे साक्ष्य में ग्रहण करेगी, अर्थात तभी उसे साक्ष्य में लिया जाएगा। यदि गवाही के बाद ऐसा कोई डॉक्यूमेंट वो लेके आता है तो ऐसा दस्तावेज़ साक्ष्य में ग्रहण नहीं किया जाएगा। भाई नियम ये कहता है, पहले पॉइंट में भी दिया है कि आप वाद पत्र के साथ सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट एक बार में पेश कर दो। नहीं कर रहे तो जैसे हमने दस्तावेज़ सूची आ दी थी, इसी प्रकार एक दस्तावेज़ सूची बा दी जाती है। इसमें हम लिखते हैं कि ऐसे डॉक्यूमेंट जिस पर वादी को अपने पक्ष समर्थन का भरोसा है, उपलब्ध होने पर बाद में पेश किए जा सकेंगे। एक होती है सूची दस्तावेज़ आ, जिसमें आप सभी डॉक्यूमेंट को वाद पत्र के साथ पेश करते हैं। अब भाई ऐसा हो सकता है कि कोई डॉक्यूमेंट अपने फेवर का बाद में सामने आ जाए या पता चल जाए, केस तो पांच छह साल चलेगा, बीच में कहीं का डॉक्यूमेंट मिल गया जो केस के फेवर में हो, तो ऐसे डॉक्यूमेंट को हमको पेश करना हो तो इसीलिए हम सूची दस्तावेज़ बा देते हैं, एक देते हैं आ, एक देते हैं बा। इसमें हम यही लिखते हैं कि ऐसा कोई डॉक्यूमेंट यदि बाद में निकल के आ जाता है सामने तो हम उसे भी पेश कर सकेंगे। लेकिन वहाँ पर भी न्यायालय की अनुमति चाहिए होती है कि कोई डॉक्यूमेंट निकल के आ जाता है बीच में, या फिर आप वाद पत्र के साथ उसे पेश नहीं कर पाते, आपके कब्जे या शक्ति में नहीं है, तो आप Court को वाद पत्र में यह बात बता दो। नहीं तो यदि फिर वादी की गवाही स्टार्ट हो गई तो उसके बाद आप पेश नहीं कर पाएँगे। देखिए आमतौर पर होता क्या है कि वाद पत्र के साथ दस्तावेज़ जो दिए जाते हैं वह उसी समय दिए जाते हैं। यदि आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप फोटोकॉपी भी लगा सकते हैं। बाद में जब अवेलेबल हो जाएँगे तो आप Court में पेश कर दीजिएगा, लेकिन वादी की गवाही स्टार्ट होने से पहले। नियम तो यही है कि या तो आप वाद पत्र के साथ पेश कर दें या फिर इश्यूज का निर्धारण अर्थात वाद प्रश्नों की रचना के पहले सारे डॉक्यूमेंट Court में पेश कर दें। नहीं तो फिर थर्ड पॉइंट में आपको परमिशन लेनी पड़ेगी न्यायालय की अनुमति। एक होता है प्राथमिक साक्ष्य, एक होता है द्वितीयक साक्ष्य। प्राथमिक साक्ष्य क्या होता है? ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, कोई भी दस्तावेज़ ओरिजिनल हो, जैसे ये विक्रय पत्र है, ये क्या है? ओरिजिनल है। तो गवाही जो होती है प्रतिपरीक्षण, वह क्या है? ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर ही होता है। द्वितीयक साक्ष्य क्या होता है? ओरिजिनल की फोटोकॉपी। ओरिजिनल हो गया प्राथमिक साक्ष्य, फोटोकॉपी हो गई द्वितीयक साक्ष्य। तो द्वितीयक साक्ष्य कब ग्राह्य होगा? जब ओरिजिनल क्या है, नष्ट हो चुका हो या फिर अस्तित्व में ही ना हो, तो ही द्वितीयक साक्ष्य ग्राह्य हो सकता है। उसके लिए भी Court परमिशन देती है।
ऐसा नहीं है कि प्राथमिक नहीं है तो आपने ओरिजिनल पे ही लड़ पड़ो आप, कि नहीं, इस पे ही होगी वो तो वो तो ग्राह करना ही पड़ेगा आपको। तो नहीं भैया, ऐसा नहीं है। कोर्ट अनुमति देगा तो ही द्वितीयक साक्ष्य, अर्थात वो फोटोकॉपी साक्ष्य में ग्रह होगी। यदि आपने वाद पत्र में इसके बारे में नहीं बताया तो फिर भूल जाइए, कोर्ट उसकी अनुमति नहीं देगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ढेरों सारा लैंडमार्क जजमेंट है। जिस चीज़ के बारे में वाद पत्र में कथन नहीं किया गया हो, अर्थात कोई बात आपने वाद पत्र में नहीं लिखी है तो कोर्ट उसके बारे में विचार ही नहीं करेगा। जैसे फिर से ये विक्रय पत्र आ गया, आपने वाद पत्र में विक्रय पत्र की चर्चा ही नहीं की, उसे कहीं मेंशन ही नहीं किया तो ऐसा कोई दस्तावेज़ साक्ष्य में ग्रहण नहीं किया जाएगा। ग्रहण करने की तो बात छोड़िए, कोर्ट उसके ऊपर विचार भी नहीं करेगी, क्योंकि जिस बात का अभिवचन नहीं, उसके बारे में कोई विचार नहीं। तो ऐसा कोई डॉक्यूमेंट जिसके आधार पर आप केस लेके आए हैं या वो डॉक्यूमेंट आपके केस को वाद पत्र को फेवर करता है और आपने उस डॉक्यूमेंट के बारे में दस्तावेज़ सूची में भी मेंशन किया है, लेकिन आप समय पर उसे क्या है कोर्ट में पेश नहीं करते, सिर्फ़ उसकी फोटोकॉपी ही लगाते हैं, तो फिर गवाही के समय कोर्ट की अनुमति के बिना कोर्ट उसके बारे में कोई विचार नहीं करेगी। आपको एक एप्लीकेशन लिख के देनी पड़ेगी, आवेदन पत्र अंतर्गत आदेश सात नियम चौदह कि अभी गवाही स्टार्ट नहीं हुई है, ये दस्तावेज़ बहुत ही आवश्यक है, इसलिए इसे साक्ष्य में ग्रहण किया जाए। इसके बारे में हमने सूची में भी लिखा है। इसकी फोटोकॉपी ऑलरेडी केस में वाद पत्र के साथ संलग्न की गई थी, अब मूल दस्तावेज़ हमारे पास है, तो इस मूल दस्तावेज़ को साक्ष्य में ग्रहण किया जाए और इसी पर गवाही करवाई जाए। देखिए, यहाँ पर वाद की सुनवाई से तात्पर्य तो यही है कि आपको वाद पत्र के साथ ही सारे डॉक्यूमेंट पेश करने हैं। यदि आप ऐसा नहीं करते तो वाद की सुनवाई, अर्थात वाद पत्र पेश होने के बाद केस की किसी भी स्टेज के समय या पेशी पर उस दस्तावेज़ के संबंध में कोई प्रश्न उठता है तो उस दस्तावेज़ को फिर साक्ष्य में ग्रहण नहीं किया जाएगा। लेकिन आमतौर पर होता क्या है कि मेन प्रॉब्लम स्टार्ट होती है गवाही के टाइम, क्योंकि गवाही होती है मूल दस्तावेज़, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर ही। तो गवाही के टाइम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए। वैसे तो आप गवाही के बाद भी कोई भी डॉक्यूमेंट पेश कर सकते हैं और इसी आदेश सात नियम चौदह के तहत फिर से आवेदन दे सकते हैं। लेकिन यदि आप कोई नया डॉक्यूमेंट पेश करते हैं तो उस डॉक्यूमेंट के ऊपर फिर से दोबारा गवाही होगी, चाहे वादी हो या प्रतिवादी हो। तो वाद पत्र प्रस्तुत होने के बाद किसी भी स्टेज पर वो दस्तावेज़ साक्ष्य में ग्रहण नहीं होगा जब तक कि न्यायालय उसकी अनुमति ना दे दे। लेकिन हम यहाँ गवाही के ऊपर ही मानकर चलते हैं कि गवाही के समय दस्तावेज़ होना अति आवश्यक है, क्योंकि मूल दस्तावेज़ पर ही गवाही होती है। तो गवाही स्टार्ट होने के पहले आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पूरे सबमिट कर दें, क्योंकि यदि न्यायालय ने अनुमति नहीं दी तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, वो दस्तावेज़ साक्ष्य में ग्रहण नहीं होगा। तो गवाही तक तो कोर्ट वैसे ही एक्सेप्ट कर लेती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। मेन प्रॉब्लम आती है गवाही के बाद। जैसे आपकी गवाही हो गई वादी की और वो फिर से कोई डॉक्यूमेंट उसे मिल जाता है और वो कोर्ट में पेश करना चाहता है, यदि वो पेश करता है तो इसी आदेश और नियम के तहत उसे एक नया आवेदन देना पड़ेगा और दोबारा उस डॉक्यूमेंट पर फिर से उसकी गवाही होगी, तो फिर कोर्ट उसकी अनुमति देने के लिए मना भी कर सकती है। ये हो गया थर्ड पॉइंट। फोर्थ, इस नियम की कोई बात ऐसे दस्तावेजों को लागू नहीं होगी जो वादी के साक्षियों की प्रतिरक्षा के लिए पेश किए गए हों या किसी साक्षी को केवल उसकी स्मृति ताजा करने के लिए दिए गए हों। कोई भी डॉक्यूमेंट आप पेश न कर पाए तो उसका तोड़ है सब रूल फोर। मतलब इस नियम के अंदर पहले जो तीन पॉइंट दिए गए हैं, वो फोर्थ पॉइंट पर लागू नहीं होंगे। मतलब कि कोई डॉक्यूमेंट जो प्रतिवादी के एडवोकेट, वादी के साक्षियों अर्थात गवाहों के प्रति परीक्षण अर्थात क्रॉस एग्जामिनेशन करने के लिए पेश करते हैं तो फिर वहाँ पर कोई भी टाइम लिमिट नहीं है डॉक्यूमेंट पेश करने की। जिस दिन वादी का गवाह गवाही देने आएगा, क्रॉस एग्जामिनेशन अर्थात प्रतिपरीक्षा में प्रतिवादी के अधिवक्ता उसे केस से संबंधित कोई भी दस्तावेज़ दिखाकर क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकते हैं। वहाँ पर फिर कोर्ट की अनुमति नहीं चाहिए, लेकिन वो डॉक्यूमेंट जो पेश कर रहे हैं वो केवल गवाहों से संबंधित होना चाहिए। वादी का गवाह जो गवाही देने आया है उसी से संबंधित होना चाहिए। इसके लिए कोई टाइम लिमिट नहीं है, आप कभी भी पेश कर सकते हैं। आमतौर पर जिस दिन गवाह गवाही देने आता है एकदम से उसे दिखा के पूछा जाता है, क्योंकि वादी तो गवाहों को रटा कर लेके आया है कि तुमको ये ये कोर्ट में बोलना है। अब एकदम से कोई डॉक्यूमेंट उसके सामने आ जाए तो वो कुछ ना कुछ ऐसा बोल ही देगा जिससे पूरा केस बिगड़ जाए। तो ऐसे डॉक्यूमेंट पर कोई टाइम लिमिट लागू नहीं होगी, ना ही वहाँ पे कोर्ट की परमिशन चाहिए। और ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट जिसके बारे में प्रतिवादी के एडवोकेट वादी के गवाह से कोई सवाल करते हैं, भले ही फिर वो उसके बारे में हाँ बोले या ना बोले, जैसे उससे पूछा गया कि तुम्हारे हस्ताक्षर हैं इस रजिस्टर्ड विक्रय पत्र पर, वो हाँ बोले या ना बोले, वो डॉक्यूमेंट अर्थात रजिस्टर्ड विक्रय पत्र जो है वह अपने आप ही ऑन रिकॉर्ड आ जाएगा, अर्थात कोर्ट की फ़ाइल में रिकॉर्ड पर आ जाएगा और कोर्ट उसके बारे में फिर विचार करेगी। तो ये दस्तावेज़ पेश करने की टाइम लिमिट अर्थात वाद पत्र के साथ पेश करना है, या फिर सेकंड पॉइंट के अंतर्गत वो आपके कब्जे में है या नहीं है, या फिर थर्ड पॉइंट के अंतर्गत उसमें अनुमति लेनी है, तो ये तीनों पॉइंट ऐसे दस्तावेजों पर लागू नहीं होंगे जो कि वादी के साक्ष्यों के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनके प्रतिपरीक्षण में, या किसी साक्षी को केवल उसकी स्मृति को ताजा करने के लिए दिए गए हों। अर्थात मान लीजिए कि वादी का कोई साक्षी गवाही देने आया, अब कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो साक्षी से संबंधित है, अब उसे सवाल पूछा जाता है कि विक्रय पत्र दिनांक इस तारीख को जो विक्रय पत्र निष्पादित किया गया था उसमें गवाह के रूप में आपके हस्ताक्षर है या नहीं है। तो वादी का गवाह यह बोलता है कि विक्रय पत्र बहुत पुराना है, आज मुझे याद नहीं है, लेकिन मैं देखकर बता सकता हूँ। देखकर बता पाने को ही स्मृति को ताजा करना कहते हैं। जैसे मान लीजिए 2018 में कोई केस दर्ज हुआ, अब गवाही हो रही है आज 2023 में, तो पाँच साल पुरानी बात आज वादी के गवाह को याद नहीं है, तो वो बोलता है कि देखकर बता पाऊँगा। तो देखकर बता पाना ही अर्थात स्मृति ताजा करना। तो वो डॉक्यूमेंट जो उसे दिखाया जाता है स्मृति ताजा करने के लिए, तो ऐसे डॉक्यूमेंट पर भी कोई टाइम लिमिट लागू नहीं होगी कि वाद पत्र के साथ पेश किया जाए ऐसा डॉक्यूमेंट, या फिर थर्ड पॉइंट के अंतर्गत उसमें Court की परमिशन, न्यायालय की अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं है। यही कह रहा है फोर्थ पॉइंट। इसे और अच्छे से समझने के लिए हमारे सामने ये इमेज आ गई। ये प्रतिवादी, ये प्रतिवादी के अधिवक्ता, ये वादी, ये वादी के अधिवक्ता। अब ये वो रजिस्टर्ड विक्रय पत्र है जो कि क्या है, एग्जिबिट नहीं हुआ है, प्रदर्शन नहीं हो पाया है, क्योंकि उस टाइम ये अवेलेबल ही नहीं था, कहीं गुम गया था, आज अचानक मिल गया। तो ये प्रतिवादी इसको लेकर Court में आ गया कि वकील साहब ये मिल गया मुझे। तो ये प्रतिवादी के अधिवक्ता, मान लीजिए वादी का गवाह आ गया, उसका साक्षी, तो जब ये क्रॉस एग्जामिनेशन करेंगे तो इस विक्रय पत्र को दिखाकर ये कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, भले ये एग्जिबिट ना हुआ हो। जैसे मान लीजिए सवाल पूछा कि बताओ भाई इस दस्तावेज़ में तुम्हारे नीचे ये तुम्हारा ही हस्ताक्षर है, भले ये हाँ बोल दे या ना बोल दे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये डॉक्यूमेंट क्या है, ऑन रिकॉर्ड आ जाएगा। और जैसे ये डॉक्यूमेंट ऑन रिकॉर्ड आ जाता है, Court अपने आप ही इस पर विचार करेगी। और दूसरी बात क्या लिखी थी कि स्मृति ताजा करने के लिए। अब मान लीजिए इससे कोई क्वेश्चन पूछा गया कि रजिस्टर्ड विक्रय पत्र दिनांक इतना, उस पर आपके साइन है कि नहीं है। ये बोलता है कि मैं भूल गया, इतना पुराना डॉक्यूमेंट, आठ साल हो गए, तो मैं देखकर बता पाऊँगा। ये देखकर बता पाना अर्थात स्मृति ताजा करना। तो ये विक्रय पत्र जो है एग्जिबिट नहीं है, अर्थात इसे प्रदर्शित नहीं करवाया गया है क्योंकि उपलब्ध नहीं था, क्योंकि केस से संबंधित है इसलिए इससे इसके बारे में सवाल पूछ लिया गया। अब ये बोलता है कि मुझे याद नहीं है, मैं देख के बता पाऊँगा। तो इस प्रकार वादी के साक्षियों को कोई डॉक्यूमेंट जो एग्जिबिट नहीं है, उनसे उस डॉक्यूमेंट के बारे में क्रॉस एग्जामिनेशन करने के लिए या फिर उनकी स्मृति ताजा करने के लिए, याद दिलाने के लिए ऐसा दस्तावेज़ प्रतिवादी की ओर से, ध्यान से सुनिएगा, प्रतिवादी की ओर से वादी के गवाह के सामने रखा जा सकता है और Court में पेश किया जा सकता है, भले ही वो फर्स्ट पॉइंट के तहत जवाब दावे के साथ पेश न किया गया हो और थर्ड पॉइंट के तहत उसमें Court की अनुमति की भी आवश्यकता नहीं है, एकदम से सामने रख दो लाके गवाह के। इसी प्रकार जब प्रतिवादी अपने गवाहों को लेकर आएगा तो वादी के अधिवक्ता ऐसा कोई दस्तावेज़ दिखाकर उसके गवाहों से भी पूछ सकते हैं, भले ही वो डॉक्यूमेंट दावे के साथ पेश ना किया गया हो और थर्ड पॉइंट के तहत उसमें न्यायालय की अनुमति मांगने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि फोर्थ पॉइंट में स्पष्ट लिखा है कि ऊपर के तीनों पॉइंट की बातें, सब रूल की बातें इस सब रूल फोर पर लागू नहीं होंगी। ये तीनों उपनियम इस चौथी बात पर लागू नहीं होंगे। मतलब फिर आपको वहाँ यह भी नहीं बताना है कि किसके कब्जे में है या शक्ति में नहीं है, आपने क्यों पेश नहीं किए, और फिर ना ही वहाँ पे न्यायालय की अनुमति चाहिए। तो इन तीनों की बात फिर इस पर लागू नहीं होगी। यहाँ पे लिखा है इस नियम की कोई भी बात ऐसे दस्तावेजों को लागू नहीं होगी जो वादी के गवाहों के प्रतिपरीक्षण में या फिर स्मृति ताजा करने के लिए प्रतिवादी और उसके अधिवक्ता की ओर से Court में पेश किए जाते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, ये प्रतिवादी के अधिवक्ता द्वारा पहले से पेश नहीं किए जाते।
क्योंकि वो मिले ही नहीं थे और मिल भी जाते हैं तो भी पेश नहीं करते। ये एकदम से क्या झटका देते हैं, करंट शॉक देना। जैसे ही गवाही स्टार्ट हुई तुरंत ये डॉक्यूमेंट दिखा दिया उसको, किसी को भनक भी नहीं है कि क्या होने वाला है। भाई वादी तो अपने गवाहों को अपने डॉक्यूमेंट के बेस पर पूरा रट्टू तोता बना के लेके आया है कि तुमको यही यही बातें बोलनी है। अब ऐसा कोई डॉक्यूमेंट जो प्रतिवादी के अधिवक्ता एकदम से दिखा दें उसे, जिसके बारे में उसे पता ही नहीं है, नहीं उसे यह पता है कि अब मैं क्या बोलूं। तो इसी प्रकार का झटका देने के लिए इस नियम चार का उपयोग किया जाता है। वहां पे उसका पूरा क्रॉस एग्जामिनेशन ही बिगड़ जाता है, पूरा फेवर में चला जाता है प्रतिवादी के, जब एकदम से आप कोई डॉक्यूमेंट दिखाते हैं। तो ये हो गया उपनियम चार। अब हम जो आवेदन देते हैं वो देते हैं उपनियम तीन के अंतर्गत। मान लीजिए कोई डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं था और गवाही अभी स्टार्ट नहीं हुई है और आप वो डॉक्यूमेंट कोर्ट में पेश करना चाहते हैं, चूंकि आप स्टार्टिंग में नहीं कर पाए थे और इश्यूज अर्थात वाद प्रश्नों का निर्धारण भी हो चुका है, लेकिन वो डॉक्यूमेंट आपको कोर्ट में पेश करने हैं, नहीं तो वो क्या है साक्ष्य में ग्राह्य नहीं होंगे। तो इसके लिए आपको कोर्ट से अनुमति लेनी पड़ती है। तो गवाही स्टार्ट होने के पहले आप एक आवेदन देते हैं कि इन डॉक्यूमेंट को रिकॉर्ड पर लिया जाए, क्योंकि हमने इसके बारे में वाद पत्र में भी अभिवचन किए हैं और सूची में भी हमने इस डॉक्यूमेंट के बारे में बताया है। फोटोकॉपी इनकी ऑलरेडी हम दे चुके हैं, आज हमारे पास मूल आ चुके हैं। तो गवाही स्टार्ट होने से पहले हम मूल दस्तावेज ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कोर्ट में पेश करना चाहते हैं, क्योंकि गवाही होगी तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर ही होगी, प्राथमिक साक्ष्य पर। तो आइए देखते हैं आवेदन की ड्राफ्टिंग कैसे की जाती है, कैसे तैयार किया जाता है। कोर्ट का नाम न्यायालय श्रीमान व्यवहार न्यायाधीश वरिष्ठ खंड महोदय भोपाल। पार्टीज का नाम, केस नंबर, किस डेट को आप पेश कर रहे हैं। टाइटल आ गया आवेदन पत्र अंतर्गत आदेश सात नियम चौदह सहपठित धारा एक सौ इक्यावन सीपीसी। आदेश सात नियम चौदह के तहत तो हम आवेदन दे ही रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई समस्या आती है तो धारा एक सौ इक्यावन भी हमने मेंशन कर दी है, न्यायालय की अनन्य शक्तियां, उसी के आधार पर यह आवेदन हमारा एक्सेप्ट किया जाए यदि इनमें कोई दिक्कत आती है तो। तो वादी की ओर से निम्न निवेदन है, यह कि उक्त प्रकरण वादी साक्ष्य हेतु नियत है, अर्थात वादी की गवाही होनी है, उसके लिए डेट लगी है इस केस में। सेकंड, यह कि उक्त प्रकरण में मूल दस्तावेजों की छाया प्रतियां सूची अनुसार पूर्व से प्रस्तुत हैं, जिनकी मूल प्रतियां आज प्रस्तुत की जा रही हैं, चूंकि साक्ष्य में मूल की आवश्यकता पड़ेगी। मतलब कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, उनकी फोटोकॉपीज क्या है, सूची अनुसार पहले ही पेश की जा चुकी हैं, लेकिन आज हम मूल प्रस्तुत कर रहे हैं, चूंकि साक्ष्य अर्थात गवाही जो होगी उसमें मूल की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि गवाही होगी प्राथमिक साक्ष्य ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर ही।
थर्ड, यह कि उक्त मूल दस्तावेज़ प्रकरण के न्यायपूर्ण निराकरण हेतु एवं वादी के पक्ष समर्थन हेतु आवश्यक हैं। प्रकरण में अभी आवेदक साक्ष्य प्रारंभ नहीं हुई है, इसलिए किसी प्रकार के विलंब का प्रश्न भी नहीं है। प्रकरण में अभी आवेदक, अर्थात आवेदक कौन हो गया? वादी ही क्या है? आवेदक हो गया। वाद पत्र में इसे वादी कहा जाता है और केस में जितने भी आवेदन लगते हैं, उन आवेदनों में यह वादी क्या है? आवेदक बन जाता है और प्रतिवादी क्या है? अनावेदक बन जाता है। तो वादी या आवेदक आप कुछ भी मेंशन कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमने क्या है, ऊपर वादी मेंशन कर दिया, यहाँ पे आवेदक कर दिया, इसलिए डाउट ना हो इसलिए क्लियर कर दिया मैंने। तो प्रकरण में क्या है, अभी आवेदक अर्थात वादी की साक्ष्य, उसकी गवाही स्टार्ट नहीं हुई है, इसीलिए किसी प्रकार के विलंब अर्थात देरी का प्रश्न भी नहीं है। अतः माननीय न्यायालय से निवेदन है कि न्याय हित में यह आवेदन पत्र स्वीकार किया जाकर प्रस्तुत किए जा रहे मूल दस्तावेजों को अभिलेख पर लिए जाने की कृपा करें। तो कोर्ट से हम निवेदन कर रहे हैं कि जो मूल दस्तावेज़ अर्थात ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, उन्हें अभिलेख अर्थात रिकॉर्ड पर लिए जाएँ, इसकी कृपा करें। हमने पूरा ही मेंशन किया है यहाँ पर, लेकिन आमतौर पर यह जो दिया जाता है आवेदन, ये सब रूल थ्री के तहत दिया जाता है। इसमें आप न्यायालय से अनुमति मांगते हैं कि आपको तब प्रस्तुत करने थे जब आपने वाद पत्र दिया था, फिर आपने सूची में इन दस्तावेजों के बारे में बताया था और आपने इस दस्तावेज़ नहीं दिए हैं, तो इसीलिए हम न्यायालय से क्या है, अनुमति मांग रहे हैं। स्थान आ गया, दिनांक आ गया, अधिवक्ता हेतु वादी, यहाँ पे वादी के अधिवक्ता के साइन और यहाँ पे वादी के साइन। तो इस प्रकार आदेश सात नियम चौदह का आवेदन तैयार किया जाता है, कोर्ट में पेश किया जाता है और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो आप पेश नहीं कर पाए थे या आपके कब्जे में नहीं थे और आप उनको बाद में पेश करना चाहते हैं केस में, तो इस आवेदन को देकर आप कोर्ट में पेश कर सकते हैं। तो होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं एडवोकेट Priyank Dhimole आप सभी से विदा लेता हूं। Thank you so much.